नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सूरज और आप देख रहे हैं TECHNICAL DAILY UPDATES। दोस्तों आज का यह वीडियो गूगल पे यूज़र्स के लिए। दोस्तों आप में से बहुत लोग जानना चाहते होंगे कि गूगल पे में जो ट्रांजैक्शन हिस्ट्री होता है उसे किस तरह से डिलीट किया जाता है परमानेंटली। तो इसी चीज़ को हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो यहाँ पर चलिए मैं जो अपना गूगल पे एप्लीकेशन जो है इसे मैं यहाँ पर जो है ओपन कर लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ मैं किस ट्रांजेक्शन हिस्ट्रीज़ की बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए जैसे ही हमारा गूगल पे एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा तो यहाँ पर हम इस पर अनलॉक कर लेते हैं। उसके बाद चलते हैं, देखिए नीचे लास्ट में यहाँ पर जो है ट्रांजैक्शन हिस्ट्री यहाँ दे रहा है, जैसे यहाँ देख सकते हैं शो ट्रांजैक्शन हिस्ट्रीज है ना। तो ये देखिए यहाँ पर जो हम जितने भी लेन देन करते हैं, अगर कोई D T H recharge, mobile recharge जो भी करते हैं तो वो सारा यहाँ पर जो है सेव होता जाता है। अगर इसे डिलीट करना चाहें तो कैसे करें, तो यहाँ पर देखिए मैं आपको बता दूँ, जैसे मान लीजिए अगर कोई एक ट्रांजेक्शन, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर मैं जो है इस टाटा स्काई का ये जो मैंने रिचार्ज किया हुआ, सिंपली इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। तो इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए अगर मैं इसे डिलीट करना चाहूँ तो मैं इसे डिलीट नहीं कर सकता। यहाँ पर देखिए अगर थ्री डॉट के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर किसी प्रकार का कोई ऑप्शन नहीं है। अगर गेट हेल्प का यहाँ ऑप्शन दिया है, बट यहाँ पर जो है आपका ट्रांजैक्शन हिस्ट्री डिलीट करने के लिए यह हेल्प आपको नहीं करेगा। ठीक है, ये हेल्प कब करेगा, जब आपका पेमेंट नहीं हुआ या फिर आप ना सामने वाले को मिला ना आपको मिला, ऐसे कंडीशन में। लेकिन ट्रांजैक्शन हो गया है और उसे आप डिलीट करना चाहते हैं तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकते। यहाँ तक कि कैंसल, कैंसल जो होता है ट्रांजैक्शन वो भी आप डिलीट नहीं कर सकते। दोस्तों इस टॉपिक पर जो यूट्यूब पर बहुत सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे, दस दस मिनट के, ग्यारह ग्यारह मिनट के, पंद्रह पंद्रह मिनट के, बट किसी में जो है परमानेंटली डिलीट का नहीं बताया गया है। सिर्फ वह जो है आपका टाइम वेस्ट करते हैं और आप भी अपना जो है उनके पीछे टाइम वेस्ट करते हैं। मैं आपको सीधा सीधा बता दूं, गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम या फिर किसी भी बैंकिंग ऐप में या कहें तो यूपीआई ऐप जो होते हैं, थर्ड पार्टीज ऐप, उन सब में जो है ट्रांजैक्शन हिस्ट्री डिलीट करने का कोई ऑप्शन नहीं होता है। आप किसी भी तरीके से जो है ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को डिलीट नहीं कर सकते हैं। दोस्तों आप इस चीज़ को समझ लीजिए, जान लीजिए, ये है जो फीचर किसी भी एप्लीकेशन में नहीं दिया होता है कि आप जो है भेजकर ट्रांजैक्शन हिस्ट्री जो है डिलीट कर दें या फिर सामने वाला आपको भेजा है उसका ट्रांजैक्शन हिस्ट्री आप जो है डिलीट कर दें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। तो आप जो है अपना समय बिल्कुल ख़राब कर रहे हैं चार मिनट, पाँच मिनट, दस मिनट के वीडियोस को देखकर। दोस्तों अब आप जान चुके हैं कि किसी भी तरीके से जो है डिलीट नहीं कर सकते ट्रांजैक्शन हिस्ट्री को। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। अगले वीडियो में फिर से हम मिलेंगे एक नई टॉपिक के साथ।